नमस्कार साथियों, जैसा कि हम जानते हैं कि अभी parivar sarvekshan सर्वे चल रहा है, जिसमें हमारे शिक्षक साथियों को कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो आज उन प्रॉब्लम्स पर हम बारी-बारी से चर्चा करेंगे। तो देखते हैं, पहले लॉगिन कर लेते हैं बैंक डाटा अपलोड से जाके आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद हम इस पेज पे आ जाएंगे। ठीक है, अब आपको parivar sarvekshan प्रारूप के लिए आपको तीन लाइनें बनी हैं, इस पर क्लिक करना होगा। इस पर देखिए नीचे से तीसरे नंबर पे सर्वेक्षण परिवार हेतु प्रारूप ये जो है दिया है, इस पर क्लिक करेंगे। आप इसको मोबाइल, मोबाइल साइट पे ही कर लें, क्योंकि इसमें सारे डिटेल जो है छोटे-छोटे दिए हैं तो आपको भरने में दिक्कत होगी, तो इसलिए आप डेस्कटॉप साइट पे ना करें, मोबाइल साइट में ही रहने दें। अब यहाँ पे देखिए सर्वे हेतु मुखिया जोड़ें, इस पर क्लिक करेंगे तो ये पूरा फॉर्मेट जो है आ जाएगा। इसमें जनपद और ब्लॉक, न्याय पंचायत, ग्राम पंचायत, वार्ड, मजरा, ये सब दिया रहेगा। इसमें परिवार के मुखिया का नाम डालने के बाद देखिए मजरा, ग्राम, मोहल्ला है। इस parivar sarvekshan के प्रारूप को कैसे भरना है इसके बारे में वीडियो हम पहले बना चुके हैं, तो उसका डिस्क्रिप्शन लिंक आपको नीचे दे दिया गया है, तो आप देख सकते हैं। ठीक है, आइए हम इसमें बात करेंगे कि क्या-क्या दिक्कतें आ रही हैं। देखिए पहली जो समस्या आ रही है कि परिवार में जैसे कोई सदस्य ही नहीं है मुखिया के अलावा, तो हम कैसे भरें। देखिए परिवार की यहाँ सदस्यों की जानकारी और बच्चों की जानकारी है, तो इसमें देखिए एक ही दिया हुआ है। अगर आप यहाँ पे जीरो भर के या फाइनल जब सेव करेंगे तो यहाँ पे ये सेव नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो ऐसे में क्या करें, जब परिवार के सदस्यों की संख्या में यहाँ पे जीरो, अ, है, मतलब कोई भी परिवार का सदस्य और है ही नहीं मुखिया के अलावा, तो उसको अभी रहने दें। आगे अगर कोई भी अपडेट आएगी तो उसके अनुसार आप वेट कर लें, बाद में भर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे कुल परिवार के सदस्यों की संख्या मिनिमम एक तो होनी ही चाहिए, एक से बीस तक आप यहाँ पे भर सकते हैं। दूसरा है कि जैसे परिवार के सदस्यों में जैसे बच्चों की जानकारी जो है, बच्चों की जानकारी में अगर, अ, देखें कि जीरो से चौदह वर्ष के बच्चों की संख्या अगर, उम, कोई है ही नहीं परिवार में, जीरो है, तो इसमें आप डाल सकते हैं। इसमें आप दो बार जीरो ऐसे डाल दीजिएगा, दो बार जीरो डाल के आप यहाँ पे पूरा डाटा और भर लेंगे, पूरी जानकारी परिवार की, और उसके बाद फाइनल सेव कर देंगे तो ये final save record successfully show करेगा आपका।
रिकॉर्ड सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। तो इसमें प्रॉब्लम नहीं है कि देखिए हमें देखिए हमें ये ध्यान देना होगा कि परिवार के मुखिया का जो मोबाइल नंबर है वो डालना हमें ज़रूरी है, ठीक है। उसके सदस्यों के मोबाइल नंबर है वो भरना ज़रूरी नहीं है, उसमें स्टार नहीं है, मतलब उसका अगर मोबाइल नंबर आपको मिलता है तो ज़रूर ठीक है, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन परिवार के जो मुखिया है उसका मोबाइल नंबर भरना ज़रूरी होगा। देखिए जैसे जो बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, जीरो से तीन वर्ष के बच्चे हैं, जो बहुत छोटे बच्चे हैं, उनके लिए क्या करेंगे तो जैसे हम यहाँ पे भरते हैं एक, उसके बाद ये देखिए कॉलम आ जाता है। इसके बाद बच्चे का नाम, आयु, लिंग और ये देखिए आगे है क्या बच्चा किसी विद्यालय में नामांकित है, तो यहाँ छोटे बच्चे जो जीरो से तीन वर्ष के लिए हैं उनके लिए नहीं कर देंगे। अगर नहीं कर देंगे तो आगे के सारे ऑप्शन देखिए ये नहीं भरने पड़ेंगे आपको, ये गायब हो जाएंगे। अगला देखिए यहाँ पे है कि पूर्ण पता मकान नंबर सहित। अब यहाँ पूर्ण पता आपको मकान नंबर सहित भरना है, दिया है, तो आप इसके लिए क्या करेंगे, देखिए इसके लिए अगर गार्जियन का या गार्जियन के अलावा किसी भी सदस्य का एपिक वोटर आईडी कार्ड जो होता है वो मिल जाए तो उस पर मकान संख्या लिखी रहती है एड्रेस में, तो वो आप भर देंगे यहाँ पे। अदरवाइज़ अगर आपको ये भी नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पे जैसे जीरो जीरो करके और गांव का नाम ऐसे भर देंगे, ठीक है। और अगर ये भी आप नहीं भरना चाहते, मकान नंबर संख्या नहीं भरना चाहते, तो सिंपल आप उसके गांव का नाम और पोस्ट आप ऐसे भर सकते हैं। ये अगला जो यहाँ पे है कि राशन कार्ड नंबर, तो यहाँ आपको राशन कार्ड नंबर ऑप्शनल है, आपको ज़रूरी नहीं है कि आपको राशन कार्ड संख्या यहाँ पे भरनी ही है। अगर आप भरना चाहते हैं तो इसके लिए आप ऑनलाइन राशन कार्ड संख्या निकाल सकते हैं, ठीक है। उसके लिए हमने वीडियो बना रखा है, तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप उससे देख सकते हैं कि ऑनलाइन कैसे राशन कार्ड संख्या देखें या कौन सा राशन कार्ड उसका है, एपीएल है या बीपीएल है, तो वो आप देख के डाल सकते हैं। देखिए पात्र गृहस्थी और अंत्योदय दो तरह के राशन कार्ड, ऐसे भी लोग होंगे जिनका राशन कार्ड नहीं बना होगा और वो, वो संपन्न है, इसका मतलब। तो आप कैसे जानेंगे, तो आप उनकी टोटल आय देख सकते हैं। अगर आपको पता नहीं लगती है तो पूछ के आप दो लाख से कम अगर उनकी आय है तो आप वो बीपीएल में आ जाएंगे। अदरवाइज अगर उनको दो लाख से अधिक है तो अगर उनका राशन कार्ड नहीं बना है तो आप वहाँ पे एपीएल उनके में डाल देंगे। क्योंकि यहाँ पे राशन कार्ड नंबर तो नहीं भरना ज़रूरी है, लेकिन राशन कार्ड बीपीएल है अथवा एपीएल ये भरना ज़रूरी है। किसी विद्यालय में नामांकित है, इसके लिए हमने बच्ची हाँ कर दिया। अब आगे ऑप्शन आता है यदि हाँ तो कक्षा किस क्लास में, मान लीजिए हमने डाल दिया फाइव में, सरकारी है या या प्राइवेट है। सरकारी है तो आपको यूडाइस कोड कैसे जानना है और प्राइवेट है तो कैसे जानना है। सरकारी है तो यूडाइस कोड आप या आंगनबाड़ी आंगनबाड़ी में है तो आप आंगनबाड़ी क्लास के हिसाब से उसका केंद्र का यूडाइस कोड डाल देंगे, ठीक है। लेकिन देखिए यहाँ पे ये जो यूडाइस कोड है ये ज़रूरी नहीं है, यूडाइस कोड ज़रूरी नहीं है विद्यालय का, विद्यालय का नाम ज़रूरी है। तो आप विद्यालय का नाम पूछ लें उससे और वो डाल दें। यूडाइस कोड डालना है तो आप जो है इस साइट पर जा सकते हैं। इस साइट पर कैसे आपको देखना है, देखिए हम जैसे गूगल में ये डालेंगे S R C dot UDISE plus dot government dot in, इस पर ओपन करेंगे इसको तो ये ओपन हो जाएगी। इस पर देखिए आप दो ऑप्शन हैं, सर्च बाय नेम और सर्च बाय पिन कोड। इन दोनों ऑप्शन से आप सर्च कर सकते हैं। तो सर्च बाय नेम डालेंगे तो देखिए सर्च बाय नेम में आपको स्टेट अपना डालो डालना होगा। आप यहाँ से आप अपना स्टेट डाल देंगे, school का नाम डाल देंगे। आप जो school है बच्चे से या गार्जियन से पूछ लेंगे, उस school का नाम डाल देंगे और कैप्चा डाल देंगे और यहाँ पे सबमिट कर देंगे। पूरे भारत में जितने भी विद्यालय इस नाम से होंगे, वो जो एक्टिव हों या नहीं है एक्टिव, वो सारे यहाँ पे आपको दिखेंगे। आप उसमें से चूज करके डाल सकते हैं, ठीक है। यूडाइस कोड दिया होगा उसमें यूडाइस कोड आप देखकर डाल सकते हैं। अगर आपको सर्च बाय नेम से नहीं जाना है तो सर्च बाय पिन कोड से भी आप क्लिक करके पिन कोड डाल सकते हैं। तो उस एक स्पेशल पिन कोड के अंदर जितने भी उस क्षेत्र में विद्यालय आएंगे वो आपको यहाँ पे दिखेंगे। उसमें से विद्यालय का उसका आप सर्च करके आप उसका यूडाइस कोड डाल सकते हैं यहाँ से। देखिए कई शिक्षक साथियों की समस्या है कि डिटेल उन्होंने गलत भर दी है। तो देखिए ये parivar sarvekshan है डाटा, इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कोई। अगर डिटेल आपने गलती से कुछ गलत भी भर दी है, ये सिर्फ ये है कि आउट ऑफ school बच्चे जो हैं उनको चिन्हित करके वो किस school में पढ़ रहे हैं मान, इसके लिए सर्वेक्षण डाटा है। तो इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, चूँकि अभी करेक्शन का कोई ऑप्शन है नहीं, तो आप उसको पड़ा रहने दें। आगे अगर करेक्शन को कोई ऑप्शन आ जाएगा तो बात अलग है, अभी कोई ऑप्शन नहीं है करेक्शन का। अगर आप लोगों को कोई और भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर भरिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।